हेलो चैंपियंस, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे हैं। दोस्तों, मैं pkmishra आप लोगों का LETS SCORE100 में वेलकम करता हूं। दोस्तों, आज हमारा जो टॉपिक है that talks about landdegradation and land conservation. क्योंकि, अ, दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमारी लगभग सारी एक्टिविटीज़ लैंड पे होती है एंड लैंड पे हम हैवीली डिपेंड करते हैं अपनी एग्जिस्टेंस के लिए, राइट। सो आइए देखते हैं Land Degradation and Conservation. तो this topic is about land degradation and conservation. सबसे पहले हम डिग्रेडेशन का मतलब समझते हैं। डिग्रेडेशन मतलब decline in the quality of land, यानी लैंड हमारी खराब हो रही है, वीक हो रही है, आप इसको ऐसे समझ सकते हैं। तो पहले हम, एंड कंजर्वेशन की जरूरत क्यों पड़ी? क्योंकि लैंड डिग्रेड हो रही है, डिक्लाइन हो रही है इन टर्म्स ऑफ क्वालिटी। आइए शुरू करते हैं। So first point is we have shared our land with the past generations and will have to do so with the future generation. दोस्तों, अ, हमारी कंट्री में एक ट्रेडिशन है, हम लोगों को जब, हम लोगों का जब बर्थडे होता है तो हमें गिफ्ट्स मिलते हैं और उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, हम लोग रिटर्न गिफ्ट्स भी देते हैं। When we are born we have been given the land to us by our ancestors. बोलते हैं भाई लैंड, प्रॉपर्टी, हाउस। तो our ancestors give us land and it is our duty. वो एंसेस्टर्स ने लैंड दिया तो क्या हो गया, गिफ्ट हो गया। अब वही गिफ्ट, रिटर्न गिफ्ट हमें किसे, हम लोगों को किसको देना होगा, फ्यूचर जनरेशंस को, राइट। तो हमारे जो फोर फादर्स ने, एंसेस्टर्स ने जो हमें लैंड दिया वो तो बहुत हेल्दी लैंड दिया, गुड क्वालिटी लैंड दिया, लेकिन हम लोग क्या कर रहे हैं, लैंड को अपनी सेल्फिश रीजंस के चलते, वेस्टेड इंटरेस्ट के चलते, without thinking about future generations हम उसको डिग्रेड कर रहे हैं, खराब कर रहे हैं, विच इज नॉट राइट। देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट, 95% of our basic needs, 95%। Now just think, जो लैंड हमारे लाइफ में इतना इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है, उसकी कंजर्वेशन के लिए या हम ऐसा कुछ करें, उसको इस तरीके से मैनेज करें या, या इस तरीके से यूज़ करें कि जो डिग्रेडेशन की प्रोसेस है पहले तो स्लो हो जाए, उसके बाद वो बिल्कुल ख़त्म हो जाए, एंड कर दें उसका। क्यों? क्योंकि हमारी जो बेसिक 95% नीड्स हैं, चाहे फूड की हो, आज जो आपने ब्रेकफास्ट में खाया, लंच में खाया, डिनर में खाया, सब लैंड से ही तो आता है। जो हम सुबह उठ करके कॉफ़ी पीते हैं उसमें मिल्क डलता है, शुगर डलता है। शुगर और मिल्क कहाँ से आता है? लैंड से ही तो आता है। कुछ चीज़ें लैंड से डायरेक्टली आती हैं, कुछ चीज़ें इनडायरेक्टली आती हैं। जैसे जो कॉफ़ी आपने सुबह पी आज, राइट, उसमें जो शुगर डाला गया कहाँ से आया? लैंड पे ही तो हम ग्रो करते हैं शुगर केन। या जो मिल्क आया, काउज एंड बफेलो से हमें जो मिल्क मिलता है, राइट, काउ एंड बफेलो किस पे फीड करती हैं? फॉडर पे। फॉडर कहाँ ग्रो होता है? लैंड पे ही तो होता है, upper surface of land which is soil, right. <clears throat> Next देखते हैं शेल्टर। फूड की बात हो गई, shelter. The houses we live in, उसकी doors, windows and while constructing the houses, जब हमारे घर बन रहे होते हैं या फ्लैट्स बन रहे होते हैं, आप जाके देखिए कितनी ज़्यादा टिम्बर की ज़रूरत पड़ती है। उसके बिना हम हाउसेस को कंस्ट्रक्ट ही नहीं कर सकते। तो फूड के लिए हम डिपेंड करते हैं, शेल्टर के लिए हम डिपेंड करते हैं, राइट। क्लॉथिंग, जो हम लोग कॉटन के क्लोथ्स पहनते हैं, कॉटन कहाँ ग्रो करता है? Upper surface of land which is soil, एक तरीके से लैंड ही हुई। सो बेसिकली हमारी, जैसा कि बुक में भी लिखा है कि 95% ऑफ बेसिक नीड्स ये लैंड फुलफिल करती है, चाहे हमारा फूड हो, चाहे हमारा क्लॉथिंग हो, चाहे शेल्टर हो। हम हेवीली लैंड पे डिपेंडेंट हैं, इसलिए हमारी, हमारा परम कर्तव्य बनता है, हमारी ये मेन ड्यूटी बनती है कि हम लैंड को अच्छे से मैनेज करें, अच्छे से यूज़ करें, ताकि वो जो डिक्लाइन होने की स्पीड है कम हो, फिर एंड हो जाए। तो नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, human activities have not only brought about degradation of land. पहले फर्स्ट पार्ट को डिस्कस कर देते हैं। हम लोगों की जो एक्टिविटीज है, चाहे डिफॉरेस्टेशन हो, चाहे माइनिंग हो, चाहे क्वेरिंग हो, ये इन सारी एक्टिविटीज से हम क्या कर रहे हैं, लैंड को हम डिग्रेड कर रहे हैं, राइट। और दूसरा जो एक्चुअली नेचुरल तरीके से भी लैंड यू नो डिग्रेड होती है, लेकिन नेचर का क्या है, वो बैलेंस बना के चलती है, तो वो उतना ज़्यादा हार्मफुल नहीं है, राइट। लेकिन हम लोग जो कर रहे हैं, हम लोग डायरेक्टली तो लैंड को डिग्रेड कर ही रहे हैं। कैसे डिग्रेड कर रहे हैं डायरेक्टली लैंड को? हम लोग डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं, ओवरग्रेजिंग कर रहे हैं, माइनिंग कर रहे हैं, क्वेरिंग कर रहे हैं। इन तरीकों से हम लोग डायरेक्टली लैंड को डिग्रेड कर रहे हैं, राइट। और उसकी वजह से क्या हो, हो गया है, देखिए, but have also aggravated the pace of natural forces to cause damage to land. How, देखते हैं इसे। हमने क्या करी, डिफॉरेस्टेशन करी। जो फॉरेस्ट होता है, जो ट्री होता है, वो अपर सरफेस ऑफ लैंड को होल्ड करके रखता है, सॉइल को होल्ड करके रखता है, ताकि इससे कैसे कैसे Landdegradation रुकता है। जो स्टॉर्म आते हैं या जो बहुत ज़्यादा हैवी रेन होता है, हैवी रेन भी अपर सरफेस ऑफ लैंड को अपने साथ बहा ले जाती है। स्टॉर्म्स आते हैं या विंड्स जब हाई स्पीड पे चलती हैं तो उसके साथ भी upper surface of you know land which is soil dry होने पे उड़ जाती है। तो फॉरेस्ट का ये रोल होता है, बेसिकली ट्रीज का ये फॉरेस्ट, जो डिफॉरेस्टेशन हमने किया, यानी ट्रीज और प्लांट्स को, जो ट्रीज को हमने काटा, डिफॉरेस्टेशन किया। अब जो है जहां पे पहले ट्री था वो लैंड को होल्ड किए हुए था, अब वहां पे लैंड पे ट्री नहीं है, तो हाई स्पीड से जब विंड चलेंगी या रेनफॉल होगी बहुत ज़्यादा तो क्या होगा, अपर सरफेस ऑफ या तो वॉश्ड अवे हो जाएगा या तो विंड के साथ उड़ जाएगा। इस तरीके से हमने एग्रेवेट किया है इसको। दूसरा देखते हैं ओवर ग्रेजिंग। ये इस इमेज के हेल्प से समझते हैं। देखिए ओवर ग्रेजिंग से क्या नुकसान होता है। आप देखिए इसमें एक ब्राउन पैच दिख रहा था, ये जो ब्राउन पैचेस है, अगर बहुत ज़्यादा हाई स्पीड पे विंड चलती है तो लैंड को, सॉइल को उड़ा ले जाएगी। ओवर ग्रेजिंग से क्या हुआ, ये जो ग्रीन ग्रास जहां पे है, ये ग्रीन ग्रास की रूट्स ने अपर सरफेस ऑफ लैंड को अच्छे से जकड़ा हुआ है, वो तो ना तो उड़ेगी ना तो बहेगी। लेकिन जो ब्राउन पैचेस है, अगर हैवी रेन हुई या हाई स्पीड से विंड चली तो वो वॉश अवे हो जाएगी या तो उड़ जाएगी। तो इस तरीके से जो हम ओवर ग्रेजिंग कर रहे हैं या डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं, तो जो नेचर की स्पीड है, जो नेचर की स्पीड है, जो नेचर का तरीका है लैंड को डिग्रेड करने का, वो उसको हमने एग्रेवेट कर दिया है, उसको हमने और फास्ट कर दिया है। Is that clear?
चलिए, क्वेरिंग मीन्स आप लोग जानते ही होंगे, माइनिंग, कोल माइनिंग हो गई एंड भी अदर अदर मिनरल्स की माइनिंग। क्वेरिंग, क्वेरिंग में क्या करते हैं हम लोग, रॉक्स को, स्टोन्स को और सैंड को हम निकालते हैं क्वेरिंग में। क्वेरिंग ये है, आप लोग देख सकते हैं, बेसिकली स्टोन को हम बाहर निकालते हैं। उसके बाद हमारा नेक्स्ट है, यहाँ पे देखिए कोल माइन है, ये जो माइनिंग एक्टिविटीज़ है। अब एक बार हम थोड़ा सा माइनिंग को भी समझ लेते हैं कि माइनिंग हम जो लोग हम लोग जो माइनिंग करते हैं वो नेचर की जो स्पीड है लैंड को डिग्रेड करने की कैसे उसको एग्रेवेट करती है, जो यहाँ पे लिखा हुआ है, have also aggravated the pace of natural forces to cause damage to land. Natural forces में हम मेनली दो का एग्जाम्पल लेंगे, <clears throat> वाटर का बेसिकली रेन का एंड विंड का। होता क्या है कि जब माइनिंग का वर्क कंप्लीट हो जाता है, माइनिंग किस लिए करा जाता है, प्रॉफिट मेकिंग के लिए, लेकिन माइनिंग का वर्क जैसे ही कंप्लीट होता है उसको वैसा का वैसा ही गड्ढा छोड़ के भाग जाते हैं। उसकी वजह से या तो उसमें वाटर लॉगिंग हो जाती है काफ़ी लंबे समय तक, और जब काफ़ी लंबे समय तक वाटर लॉगिंग होगी तो क्या होगा, लैंड क्या होगी, एल्कलाइन होगी या उसकी सैलिनिटी बढ़ जाएगी, अगेन लैंड डिग्रेडेड होगी। या तो हाई स्पीड पे विंड चलेगी तो क्या होगा, लैंड तो डिग्रेड हो रही है, यानी लैंड तो उड़ ही रही है, एयर में पॉल्यूशन भी हो रहा है, क्योंकि फाइन डस्ट पार्टिकल्स आप देखो ना, अगर जो सीलिंग फैंस आप लोगों के घर में लगे हों, अगर उनको ऑब्जर्व करो तो 20-25 डेज में वो डस्ट उस पर कलेक्ट हो जाती है। तो लैंड तो डिग्रेड हम लोग करवा ही रहे हैं, उसके साथ ही साथ एयर भी पॉल्यूट हो रही है, यानी सारा नुकसान ही नुकसान है। चलिए हम लोग नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं और देखते हैं। Next slide talks about causes. अभी हम लोगों ने पिछली स्लाइड में पढ़ा कि हम किस किस तरीके से लैंड को डिग्रेड कर रहे हैं, और उसके अलावा भी कुछ कॉजेज हैं जो लैंड को डिग्रेड कर रहे हैं। आइए देखते हैं। So causes of causes of land degradation degradation causes of land degradation are five five reasons हैं। इसको हम लोग एक ट्रिक से लर्न कर सकते हैं, जिसको मैं बोलता हूं मोमो आईडी। आइए देखते हैं। मोमो आईडी। मोमोज का मोमो लगा दीजिए, और आप लोग जो स्कूल में आईडी कार्ड पहन के जाते हैं उसका आईडी कार्ड का आईडी लगा दीजिए। तो क्या मिलके बना? Momo ID. So Momo ID is equal to causes of land degradation. कैसे, आइए समझते हैं इसे। So first M, first M is for mining, second M is for mineral industry, first O, एक बार लिख लेते हैं तब अच्छे से हो पाएगा, मैंने उसे डिलीट कर दिया। Momo, M O M O, Momo ID. तो देखते हैं, first M is for mining, second M is for mineral industry. Mineral industry में बेसिकली हम लोग सिरेमिक इंडस्ट्री और सीमेंट इंडस्ट्री के बारे में पढ़ेंगे। So second M stand for mineral processing. Mineral processing में दो इंडस्ट्री है हमारी, ceramic industry and cement industry. अब हमारा क्या बचता है? O. First is, first O is for overgrazing and second O is for over irrigation. Now I, I stands for industrial effluents, यानी जो इंडस्ट्री का वेस्ट वाटर होता है, या जो इंडस्ट्री का इंडस्ट्री जो इंडस्ट्रीज होती हैं दो तरह के wastage, wastes you know create करती हैं, एक तो liquid waste and solid waste. तो I stand for industrial effluent, यानी इंडस्ट्रियल कचरा, liquid and solid both. And D stand for deforestation. तो अगर हमें याद करना हो कि what are the causes of land degradation, तो आप सीधा बोलो मोमो आईडी, राइट। मोमो कुछ लोगों का मतलब थोड़ा फनी है, बट आपको आई गारंटी you कि आप लोग भूलेंगे नहीं, मोमो आईडी। तो एक बार अच्छे से देखते हैं मोमो आईडी की फुल फॉर्म क्या होती है। First M is, I am trying to make you people learn, ध्यान से सुनिए। First M is for mining, second M is for mineral processing, first again O is for overgrazing, again दूसरा O is for over irrigation, I is for industrial effluents, D is for deforestation. अब आइए डिटेल में इसको पढ़ते हैं। So Momo ID is equal to causes of land degradation. आइए देखते हैं।
तो माइनिंग हम पढ़ते हैं। Mining sites are abandoned after extract excavation work is complete, leaving deep scars and traces. ये जो डीप स्कार्स एंड ट्रेसेस होते हैं, जब विंड्स हाई स्पीड पे चलती हैं या हैवी रेन हो जाता है, दोनों ही कंडीशंस में लैंड डिग्रेड होती है। लैंड तो डिग्रेड होती है हाई विंड चलने पे, एयर भी पॉल्यूट होता है। हालांकि वो दूसरा टॉपिक है, जस्ट केवल समझने के लिए, एग्जाम में नहीं लिखना है। अब स्टेट्स लाइक झारखंड, माइनिंग से किन किन हमारे इंडिया के किन किन स्टेट्स में माइनिंग की वजह से लैंड डिग्रेड हो रही है उसको हम समझते हैं। झारखंड है इसमें, छत्तीसगढ़ है, मध्य प्रदेश है एंड ओडिशा है। यहाँ पे लार्ज स्केल पे डिफॉरेस्टेशन हो रहा है due to mining, severe land degradation हो रहा है। तो जब माइनिंग किया जाता है तो फॉरेस्ट को क्लियर किया जाता है, तो डिफॉरेस्टेशन भी होता है। तो बेसिकली माइनिंग से पहले डिफॉरेस्टेशन हो गया, trees and plants are cut, mining के बाद Land Degradation हो जाता है डीप स्कार्स एंड ट्रेसेस की वजह से, राइट। अब इसमें क्वेश्चन आएगा सर, माइनिंग की वजह से किन किन स्टेट्स में Land Degradation हो जाता है या डिफॉरेस्टेशन हो जाता है। बहुत ही इजी है लर्न करना, इसके लिए एक फॉर्मूला है एंड वो फॉर्मूला है, उसको लिखते हैं, उसको बोलते हैं मध्य प्रदेश का आप एम ए ले लीजिए, झारखंड का आप जे एच ए ले लीजिए, इसे बोलते हैं माझा। एम वे, वेट अ मिनट, पहले हम इसे डिलीट कर लेते हैं, क्लीन कर लेते हैं। होता है माझा, माझा ओडिशा, ओडिशा नहीं ओडिशा, ओडिशा, ओडिशा का ओ डी आई ले लेते हैं, ओ डी, ओडिशा का ओ डी आई। देखो ओडिशा में क्या होता है, देखिए आप ओ डी आई ओडिशा होता है, तो हम इसे शाह नहीं करेंगे, ओडी छा करेंगे, सी डबल एच ए इसका ले लेंगे, ओडिशा, C double H A. So Majha Odisha are the states जहां पे डिफॉरेस्टेशन एंड Land Degradation हो रहा है माइनिंग की वजह से। माझा ओडिशा, ओडिशा नहीं ओडिशा।
where ODI stands for OD, Odisha and CHH for Chhattisgarh. Is that clear? Now let's move on to the next point. ये बहुत ही हेल्पफुल होगी, आप प्लीज इसका फायदा महसूस करेंगे while you know learning the answers. Next देखते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग ना नेक्स्ट देखो, आप लोग ना जो हम लोगों ने अभी मोमो आईडी लर्न करी है, एक बार जब आंसर लर्न हो जाए तो उसे किसी भी सीक्वेंस में आप लिख सकते हो, राइट। तो हम चलिए उसी क्रम में अब दूसरा देखते हैं। एम एम आया था, एम के बाद ओ आया था, तो ओ देखते हैं। O is for overgrazing in states like Gujarat, Rajasthan, Madhya Pradesh and Maharashtra. Overgrazing is one of the main reasons for land degradation, right. ये हमारे कौन कौन से स्टेट्स हैं मैप में देखिए, बहुत ही इजी है, मैप की वजह, मैप की हेल्प से बहुत आसानी से लर्न कर सकता है। अभी हम लोग एक ट्रिक भी शेयर करेंगे कि इनको ओवरग्रेजिंग की वजह से कहाँ कहाँ Land Degradation हो रहे, एक ट्रिक है उसकी वजह से। जैसे माझा ओडिशा लर्न किया हम लोगों ने, वैसे ही लर्न करेंगे। देखते हैं, देखिए ये चारों स्टेट्स एकदम बॉर्डरिंग स्टेट्स हैं। हमारा राजस्थान हो गया, गुजरात हो गया, महाराष्ट्र हो गया यानी हमारा मध्य प्रदेश हो गया, राइट। इसमें हम कौन सी शॉर्टकट या ट्रिक अपना सकते हैं? इसमें हम लोग बनाएंगे, एक बार क्लीन करते हैं, हम लोग बनाएंगे मारा, मारा गुमा, मारा गुमा, मारा गुमा। सो दोनों दोस्तों, मारा गुमा आर द स्टेट्स जहां पे ओवरग्रेजिंग की वजह से लैंड डिग्रेड हो रही है। आइए देखते हैं। Mara is for Maharashtra and this is for Rajasthan, Ra is for Rajasthan, Gu is for Gujarat and Ma is again यहां पे हम मध्य प्रदेश ले सकते हैं। तो मारा क्या हो गया हमारा? मारा गुमा। मारा मतलब धुनाई करी, कुटाई करी, राइट। गुमा मतलब भाग गया, गायब हो गया। कैसे? देखिए हर घर में यू नो जब दो सिबलिंग्स होते हैं और एज गैप काफ़ी कम रहता है तो मार कुटाई होती रहती है। तो हुआ क्या कि बड़े सिबलिंग ने छोटे की कुटाई कर दी और फिर जब मम्मी या पापा आए तो बड़ा वाला निकल लिया क्योंकि उसको डांट सुननी पड़ेगी, राइट। तो इस तरीके से ऐसे आप लर्न कर सकते हैं। मारा गुमा, मारा गुमा is for the states.
जहां पर ओवर ग्रेजिंग की वजह से Land Degradation होता है। इसको ना आप लोग इसे सर्कल देखिए, ये रहा हमारा, ये सारे बॉर्डरिंग स्टेट्स हैं, ये देखिए मारा गुमा। नेक्स्ट आता है हमारा ओवर ग्रेजिंग हो गया, ओवर इरिगेशन। ओवर इरिगेशन की वजह से कहाँ कहाँ पे लैंड, किन किन स्टेट्स में Land Degradation होती है। बहुत ही ईजी है लर्न करना इसको, इसके लिए किसी ट्रिक की जरूरत नहीं। हम सभी ने पढ़ रखा है ग्रीन रेवोल्यूशन के बारे में। ग्रीन रेवोल्यूशन के पॉजिटिव इफेक्ट सबसे पहले सबसे ज्यादा कहाँ दिखे थे? Punjab, Haryana, western UP, right. बहुत ज्यादा you know crop का प्रोडक्शन हुआ, ये स्टेट्स काफी, western UP not eastern UP. तो हमारा कौन कौन सा स्टेट हुआ? Haryana, Punjab and western UP, right. तो यहां पे ओवर इरिगेशन की वजह से लैंड डिग्रेड हुई। कैसे हुई देखते हैं। In the states of Punjab, Haryana and western Uttar Pradesh, over irrigation, over irrigation, her crop की एक वाटर की रिक्वायरमेंट होती है, अगर आप उससे ज़्यादा देंगे तो क्रॉप भी आपकी खराब होएगी एंड सॉइल तो पहले ही खराब भी, सॉइल भी खराब होगी। और वो सॉइल क्या बन जाती है? ओवर इरिगेशन से सॉइल, ओवर इरिगेशन की वजह से सॉइल क्या बन जाती है? सॉइल बेसिकली लैंड डिग्रेड होकर के वाटर लॉगिंग की वजह से क्या बन जाती है? सेलाइनिटी एंड अल्कलाइनिटी, यानी अल्कलाइन और सेलाइन हो जाती है। सेलाइन एंड अल्कलाइन वैसे तो लर्न करना बहुत ही आसान है, लेकिन हमारे जिन फ्रेंड्स को इश्यूज आ रहे हैं उसको सलीना या अलका, सलीना एंड अलका दो फ्रेंड्स हैं, उसके नाम से याद कर सकते हैं, सलीना एंड अलका। जो मेरी गर्ल स्टूडेंट्स हैं, प्लीज़ इस बात को बुरा ना माने, it's just way to you know learn the answer यार, कीवर्ड्स, राइट। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा जो कि दूसरा एम है, मिनरल प्रोसेसिंग। मिनरल प्रोसेसिंग की वजह से भी लैंड डिग्रेड होती है। कैसे, आइए देखते हैं। मिनरल प्रोसेसिंग मेनली दो इंडस्ट्री आप लोग याद कर लीजिए कर लीजिए, ceramic industry and cement industry. Ceramic ceramic items हम लोग यूज करते हैं वॉशरूम में, एक तो सुबह डाउनलोडिंग के लिए और दूसरा वाइल ब्रशिंग द टीथ, हम सारे अवेयर, राइट। सीमेंट तो जानते हैं आप लोग, कहीं भी रहिए तो हम, अगर हम किसी भी स्ट्रक्चर में हैं तो हम सीमेंट तो हर जगह ही यूज होता है। आइए देखते हैं डिटेल में इसको। So mineral processing like grinding of cement के लिए सबसे जरूरी होता है, सीमेंट की प्रोडक्शन के लिए सबसे जरूरी कंपोनेंट होता है लाइमस्टोन।
तो जब इसको पाउडर में बनाते हैं, बड़े-बड़े लाइमस्टोन के जो टुकड़े होते हैं, पीसेस होते हैं, उसको पाउडर में कन्वर्ट करते हैं। अब आप देखिए जहाँ पे यू नो वीट से फ्लोर बनाते हैं, कभी आप ध्यान से नोटिस कीजिए आटा बिखरा रहता है, और उस पर्टिकुलर कमरे जहाँ पे वीट बेसिकली सीमेंट बड़े-बड़े पत्थर को, स्टोन्स को या लाइमस्टोन को ग्राइंड होते हुए आप लोगों ने बहुत कम देखा होगा या वीडियोस में देखा होगा, बट उसमें डस्ट उतनी नहीं उड़ती, बट केवल समझाने के लिए। जहाँ पे हम गेहूं से आटा बनवाते हैं, बेसिकली चक्के में आप कभी जाके ऑब्जर्व करिए, fine particles of you know flour, आटा, वो उड़ता रहता है। और जो पर्सन ये काम कर रहा होता है, आप देखिए वो 24 साल की उम्र में 60 साल का नजर आता है, उसके सारे बाल सफ़ेद हुए रहते हैं, राइट। देखते हैं, so limestone for cement industry and calcite and soapstone for ceramic industry generate huge quantity of dust, huge quantity of dust in the atmosphere. तो पहले ये तो पाउडर के फॉर्म में ऊपर उड़ता है और फिर धीरे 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 ये सेटल हो जाता है। जब ये सेटल हो जाता है तो जो वाटर की सीप थ्रू करने की कैपेसिटी होती है, बेसिकली सीमेंट कहीं भी गिर जाए तो लेयर बना देती है, राइट। और सीमेंट अगर कोई सीमेंटेड यू नो लेयर है तो पानी तो उसके नीचे सीप थ्रू कर ही नहीं सकता। इस तरीके से हमारा ग्राउंड वाटर लेवल उस एरिया का बहुत नीचे चला जाता है, क्योंकि water, rain water seep through हो ही नहीं पाता। बेसिकली कंप्लीटली नहीं रुक जाता, बट ज़्यादातर रुक जाता है, मतलब 90% वाटर सीप थ्रू ही नहीं कर पाता, वो वॉश अवे हो जाता है, ड्रेन्स के थ्रू वाटर बॉडीज में चला जाता है, राइट। तो ये हमने देखा क्या हो जाता है, जनरेट ह्यूज क्वांटिटी। और एक चीज़ और, केवल ये वो लैंड को ही डिग्रेड नहीं किया, और पता है वो लैंड जो है उस लैंड पे आप कुछ ग्रो ही नहीं कर सकते, वो पत्थर हो गए एक तरीके से, राइट। आप हम लोग कुछ ग्रो ही नहीं कर सकते, लैंड डिग्रेड हो गई। और इतना ही नहीं होता, एयर पॉल्यूशन भी होता है। नेक्स्ट देखते हैं, हालांकि एयर पोल्यूशन दूसरा टॉपिक है, अनदर टॉपिक है। It retards the process of infiltration of water into the soil after it settles down on the land. We have done it. Now we'll move to the next point, which is ID का है I, industrial effluents, industrial कचरा, इंडस्ट्रियल वेस्ट भी बोल सकते हैं। In recent years, industrial effluents as waste have become a major source of land and water pollution. Land and water pollution कैसे?
जो भी वेस्ट, लिक्विड वेस्ट जनरेट होता है फैक्ट्रीज में, वो without treating it, without treatment उसको रिवर में डिस्चार्ज कर देते हैं। गंगा रिवर, जैसे कानपुर में जो लेदर इंडस्ट्री है, अलग अलग जगह पे अलग अलग इंडस्ट्रीज हैं जो वेस्ट, लिक्विड वेस्ट को विदाउट ट्रीटमेंट उसे उसमें डिस्चार्ज कर देती हैं। इससे वाटर भी पॉल्यूट होता है, जो मरीन लाइफ हो वो भी डिस्टर्ब होती है, उनकी इकोलॉजी, इकोलॉजिकल बैलेंस भी बिगड़ता है एंड लैंड भी डिग्रेड होती है इन इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स की वजह से। एंड हमारा जो डी है, मोमो आईडी का जो डी है, बेसिकली वो ये रहा, सिक्स्थ पॉइंट हमारा ये रहा, deforestation means cutting of trees. So momo ID याद रहेगा ना दोस्तों। आप लोगों को ये ट्रिक कैसे लगे प्लीज कमेंट बॉक्स में बताएं। चलिए now will move to the next slide which is, hmm, यहाँ पे हम लोग एक बार नजर मार लेते हैं। Let's have a look. ये देखिए, industrial waste water without treatment ये रिवर में डिस्चार्ज किया जाता है। ये तो लिक्विड वेस्ट हो गया, सॉलिड वेस्ट भी किया जाता है, उससे भी Land Degradation होता है। नाउ अगर हम नो, हमने, हम लोगों ने अगर लैंड को इतना डिग्रेड किया है और लैंड एक फाइनाइट क्वांटिटी का रिसोर्स है, it is, it is in our interest to conserve it, otherwise you know हम सारे एंडेंजर्ड स्पीसीज बन जाएंगे, राइट। तो आइए देखते हैं what are the ways और what are the measures to conserve land. So land conservation measures और वेज टू कंजर्व लैंड अभी हम लोग समझ लेते हैं, फिर देखते हैं कि क्या-क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं इस पे या बनते हैं। तो there are many ways, there are many ways to solve the problem of land degradation. These are six causes भी सिक्स थे and ways to conserve land वो भी सिक्स हैं। कॉजेस कौन-कौन से थे एक बार हम उसे याद करते हैं, क्योंकि कॉजेस से ही हम ways to, ways to protect land, basically ways to stop land degradation या measures to लैंड कंजर्वेशन निकाल लेंगे। आइए देखते हैं हम लोगों ने क्या पढ़ा था। हम लोगों ने पढ़ा था मोमो आईडी, हम लोगों ने पढ़ा था Momo ID. So Momo ID are the causes of land degradation, तो इसी से हम लोग निकालते हैं। So D stand for degradation, अगर D sorry D stand for deforestation, अगर डिफॉरेस्टेशन हो रहा है तो उसका अपोजिट क्या हो जाएगा, एफॉरेस्टेशन। तो हमारा पहला निकल के आया एफॉरेस्टेशन। एफॉरेस्टेशन मीन्स ज़्यादा से ज़्यादा हम, अगर हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अगर एक ट्री फेल करना पड़ रहा है तो उसकी जगह पे हम दो लगा सकते हैं, तीन लगा सकते हैं, यानी ज़्यादा से ज़्यादा प्लांटेशन करें, प्लांट लगाएं। अब आई आया, I stand for industrial effluent. क्या करना है, इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट दो तरह का हो गया, सॉलिड एंड लिक्विड। क्या कर सकते हैं, इनका proper discharge and disposal of industrial effluents होना चाहिए। कैसे होना चाहिए, प्रॉपर डिस्चार्ज यानी प्रॉपर प्लेस पे हम इसे, जो सॉलिड वेस्ट है उसको प्रॉपर प्लेस पे थ्रो किया जाए, जो डेजिग्नेटेड प्लेस हो। और disposal before we you know जो लिक्विड डिस्चार्ज है, जो लिक्विड वेस्ट है बेसिकली, उसको हम वाटर बॉडीज में छोड़ें उससे पहले हम क्या करें, वाटर को, उस वेस्ट वाटर को ट्रीट करें। ये देखिए पूरा सिस्टम होता है, आप लोग देख सकते हैं इसे, ठीक है। So way effluents and waste after treatment can reduce land and water degradation in industrial and suburban areas. तो जो इंडस्ट्रियल एरियाज है वहाँ पे ना वाटर बॉडी एंड लैंड दोनों बहुत ज़्यादा पॉल्यूटेड होते हैं, क्योंकि you know industries are run for profit making and थोड़ा बहुत पैसे बचाने के चक्कर में जो इंडस्ट्री ओनर्स हैं या जो इंडस्ट्री रन करते हैं, ऐसा नहीं कि केवल कॉमन मैन की लाइफ खतरे में होगी, लैंड तो सबके लिए कॉमन ही है, राइट। उस लैंड को या वाटर बॉडी को, ये तो सभी की लाइफ को you know badly affect करेगी। तो ये दूसरा सोल्यूशन हो गया, आई से निकल के आया। उसके बाद हम देखते हैं, ये हो गया हमारा over grazing and over irrigation. तो उसके पॉइंट को देखते हैं क्या कर सकते हैं हम। कंट्रोल ऑन ओवर ग्रेजिंग होनी चाहिए और जो ग्रेजिंग या पैस्चर लैंड्स हैं उनका प्रॉपर मैनेजमेंट होना चाहिए, मेंटेनेंस होना चाहिए, सो that वो अच्छे कंडीशन में बने रहें। अब दूसरा है हमारा ओवर इरिगेशन। ओवर इरिगेशन का प्रॉपर मैनेज ऑफ ग्रेजिंग हो गया।
ओवर इरिगेशन हो, ओवर इरिगेशन तो हम वो वाला पॉइंट इसमें है नहीं, बट हम, हमें ओवर इरिगेशन से बचना चाहिए। अब हम देखते हैं इसमें एम, ये जो एम है जो माइनिंग के लिए आया है, तो हम क्या करेंगे, control of mining activities. Mining activities तो करी जाएगी क्योंकि इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के लिए, इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए माइनिंग जरूरी है, लेकिन हम क्या कर, we can take precautions, we can manage it well so that कम से कम लैंड डिग्रेड हो। अब हमारे बचते हैं, हमने डिफॉरेस्टेशन की जगह एफॉरेस्टेशन कर दिया, आई की जगह हमने प्रॉपर डिस्चार्ज एंड डिस्पोजल कर दिया, पहला हो गया हमारा, सिक्स्थ हो गया, फिफ्थ हो गया माइनिंग का कंट्रोल माइनिंग, एंड ये ओवर ग्रेजिंग का हो गया। Now we are left with two points and these two points are, both the points talk about plantation. आइए देखते हैं, planting of shelter belts. Friends, shelter belts जो होते हैं मेनली यूज किए जाते हैं प्लेन लैंड में। ये देखिए, ये शेल्टर बेल्ट्स हैं, ये प्लॉट ऑफ लैंड है जिस पे एग्रीकल्चर होती है, ये शेल्टर बेल्ट है। जब हाई विंड्स चलती हैं, अभी देखिए ये तो यहाँ पे क्रॉप ग्रो करी गई है तो कोई नुकसान नहीं है। जब ये लैंड बेयर होगी और ड्राई होगी तो क्या होगा, जब विंड्स हाई स्पीड पे चलेगी तो क्या होगा, वहाँ की अपर ले upper surface of land which is soil क्या होगी, उड़ेगी। उसकी वजह से क्या होगा, उसकी वजह से वाटर सॉरी उसकी वजह से एयर पॉल्यूशन भी होगा और जो फर्टाइल सॉइल है अपर लेयर लैंड की वो उड़ जाएगी। तो क्या होगी, लैंड डिग्रेड हो गई, एग्रीकल्चर क्रॉप की अच्छी you know अच्छी क्रॉप्स नहीं होंगी, राइट। सो या now next is next talks about, ये तो प्लेन लैंड के बारे में बात कर रहा है, इसको हम विंड ब्रेक भी बोलते हैं, विंड की स्पीड को ब्रेक कर देता है ये जो हम शेल्टर बेल्ट्स लगाते हैं। सो बेसिकली हम सेकंड और फोर्थ को क्लब कर देंगे। फोर्थ हमारा क्या है, बेसिकली चार तो हमने मोमो आईडी से कवर कर लिया, जो दो बच रहे हैं बोथ टॉक्स अबाउट, एक तो शेल्टर बेल्ट हो गया, दूसरा क्या हो गया हमारा ग्रोइंग थॉर्नी बुशेस, एक प्लांटेशन की बात कर रहा है, दूसरा थॉर्नी बुशेस को, थॉर्नी बुशेस भी प्लांट ही हुई एक तरीके से, उसको ग्रो करने की बात कर रहा है। तो इस तरीके से रिलेट करके हम लोग इसे लर्न कर सकते हैं। So stabilization of sand dunes, यानी एरिड एरियाज में, बेसिकली राजस्थान डेजर्ट जैसे एरियाज में जब हाई स्पीड पे विंड्स चलती है तो बहुत ज़्यादा you know pollution भी फैलता है, राइट। तो उसको स्टेबलाइज करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, stabilization of sand dunes by growing thorny bushes. देख सकते हैं थॉर्नी बुशेस का एक एग्जांपल हमारे सामने है, इसकी ढेर सारी वेराइटीज होती हैं। ये thorny bushes are some of the methods to check landdegradationandconservationmeasure in arid areas. Arid area जैसे कि हम लोगों ने पिछले वीडियो में पढ़ा था, एरिड एरियाज जहाँ पे रेन वाटर बहुत कम होते हैं, ड्राई एरियाज बेसिकली, या डेजर्ट ऐसे समझ लीजिए। तो I hope आप लोगों को चीज़ें समझ में आई। एंड दोस्तों आज हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा एक बार पहले ये देख लेते हैं कि क्वेश्चन क्या बनेगा। इस पे क्वेश्चन ये बन सकता है, what are the various measures of for land conservation. दूसरे वाले जो अर्लियर स्लाइड पे था उस पे, उस पे क्या क्वेश्चन बनेगा, what are the main causes of landdegradation. तो आप उसमें मोमो आईडी बना देंगे, राइट, और फिर मोमो आईडी से ही हम कंजर्वेशन के चार पॉइंट्स निकाल लेंगे, राइट। एंड उसके बाद जो दो पॉइंट्स बचे, एक talks about plantation in plain areas, basically shelter belts, दूसरा सैंड ड्यून्स की बात करता है कि हम सैंड ड्यून्स को रोक सकते हैं कैसे, थॉर्नी बुशेस लगा के। तो इस तरीके से लर्न हो गया। आज के लिए इतना ही दोस्तों, thank you so much.